एक बार किसी गाँव में एक बुढ़िया रात के अंधेरे में अपनी झोपड़ी के बाहर कुछ खोज रही थी। तभी गाँव के ही एक व्यक्ति की नजर उस पर पड़ी। अम्मा, इतनी रात में रोड लाइट के नीचे क्या ढूंढ रही हो? व्यक्ति ने पूछा। कुछ नहीं, मेरी सुई गम हो गई है, बस वही खोज रही हूँ, बुढ़िया ने उत्तर दिया। फिर क्या था, वो व्यक्ति भी महिला की मदद करने के लिए रुक गया और साथ में सुई खोजने लगा। कुछ देर में और भी लोग इस खोज अभियान में शामिल हो गए और देखते देखते लगभग पूरा गाँव ही इकट्ठा हो गया। सभी बड़े ध्यान से सुई खोजने में लगे हुए थे कि तभी किसी ने बुढ़िया से पूछा, अरे अम्मा, जरा ये तो बताओ कि सुई गिरी कहाँ थी? बेटा, सुई तो झोपड़ी के अंदर गिरी थी, बुढ़िया ने जवाब दिया। ये सुनते ही सभी बड़े क्रोधित हो गए और भीड़ में से किसी ने ऊँची आवाज में कहा, कमाल करती हो अम्मा, हम इतनी देर से सुई यहाँ ढूंढ रहे हैं जबकि सुई अंदर झोपड़े में गिरी थी, आखिर सुई वहाँ खोजने की बजाय यहाँ बाहर क्यों खोज रही हो? क्योंकि रोड पर लाइट जल रही है, इसलिए, बुढ़िया बोली। मित्रों, शायद ऐसा ही आज के युवा अपने भविष्य को लेकर सोचते हैं कि लाइट कहाँ जल रही है, वो ये नहीं सोचते कि हमारा दिल क्या कह रहा है, हमारी सुई कहाँ गिरी है। हमें चाहिए कि हम ये जानने की कोशिश करें कि हम किस फील्ड में अच्छा कर सकते हैं और उसी में अपना करियर बनाएँ, ना कि भेड़ चाल चलते हुए किसी ऐसी फील्ड में घुस जाएँ जिसमें बाकी लोग जा रहे हो या जिसमें हमें अधिक पैसा नजर आ रहा हो।